नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल SIRF IAS में। प्यारे साथियों, हम VISION IAS की OCTOBER मंथ की 2023 की मैगजीन को कंप्लीट कर रहे थे और उसी के चलते हम ये पार्ट टू लेकर आए हैं। टॉपिक हमारा पुराना वाला ही चल रहा है, POLITY AND GOVERNANCE का। आइए चैनल वगैरह को शुरू करने से पहले सब्सक्राइब कर लीजिए। तो साथियों, इसके अंदर जो हम दूसरा सब टॉपिक पहला पढ़ेंगे वो है parliamentary privileges of law makers का। तो बात क्या है भाई, जो लेजिस्लेटर होते हैं आखिरकार उनको पार्लियामेंट्री कुछ फ़ायदे कुछ प्रिविलेजेस मिलती हैं, तो इस बारे में बात है। न्यूज़ में क्यों रहा अचानक ये बात? तो बात क्या हुई कि रिसेंटली हमारे माननीय सुप्रीम कोर्ट ने एक सात मेंबर की जज की बेंच को बनाया, ठीक है, सेवन सेवन जज बेंच को बनाया। और इसके हेड कौन थे? हेड थे अपने CJI, that is chief justice of India. क्यों बनाया? इसलिए बनाया कि भैया एक बार एक 1998 की बात है जब एक पाँच मेंबर की जज को बनाया गया था और उस समय उन्होंने जजमेंट दिया था पीवी नरसिम्हा राव केस में। तो इसी जजमेंट को रिकंसिडर करने के लिए इस जज इस बेंच को बनाया जा रहा है, जो कि सात जज की बेंच है, ठीक है ना, ज़्यादा जजेस हैं इसके अंदर, तो इसका जो भी डिसीजन होगा वो फाइनल दिखाया जाएगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो मैम आखिरकार वजह क्या हो गई अचानक से इस चीज़ को निकाल ली? देखिए बात क्या है कि 1998 में जजमेंट एक दिया गया था PV Narasimha Rao versus state case में, और ये निकल के आया था in the backdrop of 1993 का एक झारखंड मुक्ति मोर्चा ब्राइबरी केस था, उसको लेके। तो अब जजमेंट उस समय जो हुई थी इस केस के चलते, तो उसमें ये कहा गया था कि भैया थोड़ी बहुत इम्यूनिटी दी जा रही है यहाँ पे लेजिस्लेटर को। क्या इम्यूनिटी है? लीगल इम्यूनिटी दी जा रही है अंडर सेक्शन 105 पार्ट टू और one zero, sorry one nine four part two और 105 पार्ट टू के तहत संविधान के। इसमें क्या मिल रहा है इन लोगों को? ये मिल रहा है कि भैया कोई भी क्रिमिनल प्रोसिक्यूशन नहीं होगा ऑन ब्राइबरी चार्जेस, या किस लिए, अगर मान लीजिए कोई उन्होंने स्पीच दी है या वोट दिया है पार्लियामेंट के अंदर, तो उन इन लेजिस्लेटर्स के अगेंस्ट कोई भी criminal prosecution on bribery charges आप नहीं लगा सकते हो। तो अब ये तो उस समय से चला आ रहा था, चला आ रहा था, लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट ने अब ये डिसाइड करा है कि ये जो हमने पहले दिया था ये जजमेंट, इसको हम ज़रा फिर से देखना चाहते हैं, फिर रिकंसिडर करना चाहते हैं। तो आपके दिमाग में आया होगा अरे भैया क्या ऐसा प्रदान कर दिया जाता है, पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस ऐसी मिलके जाती हैं। तो देखो बात क्या है कि पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस होती क्या है पहले ये समझिए। ये एक लीगल इम्यूनिटी होती है जो मेंबर्स ऑफ लेजिस्लेचर्स को मिलती है।
जिसमें होता क्या है कि लेजिस्लेटर्स को प्रोटेक्शन दिया जाता है सिविल और क्रिमिनल लाइबिलिटी जो उनकी है उसके अगेंस्ट, कि अगर मान लीजिए कुछ काम उन्होंने ऐसे करे हैं या कुछ ऐसा स्टेटमेंट दे दिया अपने, अपनी लेजिस्लेटिव ड्यूटीज़ को निभाते वक्त, तो ऐसे टाइम पे उनको उठा के जेल के अंदर नहीं डाल दिया जाएगा, ठीक है, उनको कुछ यहाँ पे फ़ायदे प्रदान किए जाते हैं। ये होती है पार्लियामेंट्री प्रिविलेज। तो अभी तक क्या हुआ, अभी तक अब आप कहेंगे कि मैम क्या अभी तक किसी को कुछ ऐसा, अ, देखने को मिला है या कुछ किसी को इसने फ़ायदा उठाया है? तो अभी तक neither parliament nor any state legislature has enacted any legislation that defines the power, privileges and immunities of the houses और that of its members and committees. अभी तक ना ही पार्लियामेंट ने ना ही किसी स्टेट लेजिस्लेचर ने कोई ऐसा लॉ लेकर आया है जिससे वो पावर क्या है, प्रिविलेजेस क्या हैं, इम्यूनिटीज़ क्या हैं हाउसेस की, ये दर्शाया जा सके इनके मेंबर्स और कमेटीज़ के लिए। तो ये बात यहाँ समझिए कि जो पार्लियामेंट है अभी तक उसने कोई स्पेशल तरीके का लॉ नहीं बनाया है जो लॉ आपको दर्शाता हो कि सारी प्रिविलेजेस ये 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 प्रिविलेजेस प्रदान करी जाएंगी, ठीक है। ये सिर्फ और सिर्फ पांच सोर्सेज पे बेस्ड हैं। वो पांच सोर्सेज हैं, एक तो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन, दूसरा अलग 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 तरह के लॉज जिसे पार्लियामेंट, अ, जो है बनाती है, तीसरा रूल्स दोनों ही हाउसेस के, चौथा पार्लियामेंट्री कन्वेंशंस और आखिरी में जुडिशियल इंटरप्रिटेशंस। तो पार्लियामेंट के पास पूरी तरह से अथॉरिटी होती है कि आप ये चीज़ का ध्यान रखें अगर कोई ब्रीच या कंटेम्प्ट ऑफ हाउस होता है, ठीक है ना। तो अभी ये समझिए कि जो भाई चल रहा है, अगर कोई बेइज्जती या कुछ गलत तरीके से जो भी डिनोट करता है चीज़ों को, तो भाई ये सारी की सारी हाथ में आपके पावर है पार्लियामेंट के, कि आप ही देखेंगे ऐसे इंसानों को। कोई कोर्ट के पास ये पावर है ही नहीं। और एक हाउस का जो मेंबर है वो सब क्वेश्चन को रेज कर सकता है, चाहे वो ब्रीच ऑफ प्रिविलेज का क्वेश्चन क्यों ना हो, ठीक है ना, question involving a breach of privilege, और इसमें वो कंसेंट लेगा चेयरमैन की या स्पीकर की, है ना, इन्होंने हामी भर दी तो ये इस क्वेश्चन को रेज कर सकते हैं। तो इतना तो समझ में आ रहा होगा आपको कि क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है। अच्छा, कुछ चीज़ें और समझ लेते हैं जो यहाँ पे दी गई हैं, जैसे कि ब्रीच ऑफ प्रिविलेज क्या है। अब आप कहेंगे हैं मैम ये तो बात सही है कि आपने सारी बातें बता दी हैं, ब्रीच ऑफ प्रिविलेज भी तो बता दी चाहिए, प्रिविलेज हो रहा है, हाउस कंटेम्प्ट हो रहा है, ये होता क्या है breach of privilege, contempt of house, ये सब क्या है? यहाँ हमने दो तीन जगह पढ़ा। देखो भैया, ब्रीच ऑफ प्रिविलेज वो चीज़ है, अगर मान लीजिए कोई एक व्यक्ति है या कोई अथॉरिटी है, वो पार्लियामेंट्री प्रिविलेज, जो पार्लियामेंट्री प्रिविलेज दी गई है मेंबर ऑफ द हाउस को, उसको डिसरिगार्ड करता है, उसकी यहाँ पर उसको मान नहीं रखता या उसकी जो है रिस्पेक्ट नहीं कर रहा है या उस चीज़ को नीचा दिखा रहा है, तो इसको बोलते हैं ब्रीच ऑफ प्रिविलेज, ठीक है। और दूसरी बात, जो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट है उसका मतलब होता है कि ब्रीच ऑफ प्रिविलेज ये डिफरेंट है इस कंटेम्प्ट ऑफ द हाउस से, सॉरी कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट मैंने कह दिया कि कंटेम्प्ट ऑफ द हाउस है क्योंकि कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट बार बार आता रहता है ना।
ठीक है, कंटेम्प्ट ऑफ द हाउस में मतलब क्या है कि ये ब्रीच ऑफ प्रिविलेज अलग हो गया, कंटेम्प्ट ऑफ हाउस अलग हो गया। मतलब समझिए, अगर ये तो डिफाइन करेगा एज एन एक्ट और omission which obstruct or impedes either house of parliament in the performance of its function, मतलब कि ये हाउस ऑफ पार्लियामेंट के कार्य में अगर कोई रुकावट बनता है तो, या फिर कोई मेंबर या ऑफिसर है ऐसे हाउस का जो अपनी ड्यूटी को निभा रहा है और कोई जो है उसको उस ड्यूटी को निभाने से रोक रहा है, ठीक है, या उसमें रुकावट बन रहा है या उसमें कोई दिक्कत ला रहा है, या फिर डायरेक्टली या indirectly to produce such result, या कोई व्यक्ति या अथॉरिटी या कोई भी ऐसा कोई कार्य कर रही है जिसके माध्यम से डायरेक्टली या इनडायरेक्टली किसी काम में रुकावट बन रही है किसी मेंबर या पार्लियामेंट के हाउस के, तो उसको हम डिफाइन करेंगे कंटेम्प्ट ऑफ हाउस में। इसको आप वही कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की तरह रिलेट करोगे तो ईजिली याद रख पाओगे। तो अब आप कहेंगे मैम अगर कर दिया तो क्या दंड मिलेगा, क्या पनिशमेंट मिलेगी ब्रीच ऑफ प्रिविलेज या कंटेम्प्ट ऑफ हाउस हो गया तो। तो अगर एक इंसान गलत पाया गया, उसने इनमें से कुछ भी करा, तो इसको वार्निंग दी जाएगी या फिर जेल में भी डाला जा सकता है। और उसके बाद जितना हाउस, मतलब ये समझिएगा, a period for which the house can commit an offender to custody or prison for contempt is limited to the duration of the session of the house. अब ऐसा नहीं है कि इस बात के लिए हाउस को जो है वो डाली दिया गया, अ, अ, मतलब जो व्यक्ति है उसको उठा के जो है वो जेल में ही आप डाल दोगे और ज़िंदगी भर नहीं आने दोगे, इतनी कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है ना। मेन बात इसके अंदर ये है कि अ, अ, जो भी व्यक्ति है एक्स वाई जेड, ठीक है ना, उसको आप तभी तक के लिए जेल में डाल सकते हो जब तक के लिए वो जो, जो हाउस जो है वो सेशन में है। तो ये हमने जो है वो आपको ऐसी चीज़ें बताई। अच्छा, कोई बात नहीं। अब उसके बाद क्या है, थर्ड चीज़ कि in case of its member is found guilty, अगर इनके मेंबर कोई गिल्टी पाए जाते हैं तो जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं ये सस्पेंड करे जा सकते हैं हाउस से, या फिर इनका बहुत जो है बहिष्कार देखने को मिलेगा। अच्छा ये देखिए इसका मतलब क्या होता है, अब आप सोचेंगे ना कि बीच में एक छोड़ दिया, रेप्रीमेंडेड है ना, ये वार्न तो मैंने बता दिया, प्रिजन। रेप्रीमेंडेड का मतलब होता है कि एक बहुत ही स्ट्रिक्टली फॉर्मल तरीके से किसी इंसान को हमने ये बता दिया कि आपने जो है गलत काम किया है, लीगल काम किया है और इसके लिए आपको पनिश किया जा सकता है, ठीक है। तो एक तरीके से डराना या ऐसे ही समझ लीजिए कि आ, <laughs> क्या कह सकते हैं कि जो है वार्निंग देना, इसी तरीके से चीज़ें आ जाएंगी, ठीक है ना। आइए आइए और आपको बताती हूँ। देखिए अब पार्लियामेंट्री प्रिविलेज को प्रदान करने के पीछे क्या फ़ायदा है, क्यों ही करे दे रहे हो भाई? तो बात क्या है कि इससे क्या होता है ना कि लेजिस्लेटर अपनी मर्ज़ी से चीज़ों को सामने रख सकते हैं बिना किसी डर के कि उनके खिलाफ कहीं लीगल कॉन्सिक्वेंस ना हो जाए, अपनी बातों को सामने रख सकते हैं। दूसरी बात कि अटेंडेंस जो पार्लियामेंट्री सेशन की है वो प्रॉपर इंश्योर रहेगी, अथॉरिटी या डिग्निटी जो लेजिस्लेचर की है वो प्रॉपर मेंटेन रहेगी, आप जो फंक्शंस हैं वो आज़ादी से इंडिपेंडेंटली कर सकते हो, अच्छे से इफेक्टिवली कर सकते हो दोनों ही हाउसेस के, है ना, किसी भी ना इंटरफेरेंस के। तो ये सारी चीज़ें हैं। अब आप कहेंगे कि मैम आखिरकार क्या प्रोविजंस हैं जो दी जाती हैं लेजिस्लेटर को, ये जो इम्यूनिटी प्रदान होती है ना प्रोसिक्यूशन से, तो क्या-क्या चीज़ें हैं इसके लिए, कौन कौन सी प्रोविजंस प्रदान करी गई हैं। तो पहला आर्टिकल नंबर 105, आर्टिकल नंबर 105 ये डील करता है पावर से, प्रिविलेजेस से दोनों ही हाउसेस ऑफ पार्लियामेंट की और उसके मेंबर्स की और कमेटीज़ की। सेम तरह से आर्टिकल नंबर 194 ये भी क्या दि-, आ, दि-, दिखाता है करस्पॉन्डिंग पावर्स को, प्रिविलेजेस को, इम्यूनिटीज़ को, स्टेट लेजिस्लेचर की, उसके मेंबर्स की और कमेटीज़ की। अच्छा, दूसरा पॉइंट क्या है कि right to prohibit publication of proceedings. तो आर्टिकल नंबर 1052 कहता है कि no person shall be liable in respect of the publication by और under the authority of either house of parliament of any report, paper, votes और प्रोसीडिंग्स। कि भैया कोई भी व्यक्ति लायबल नहीं होगा इन रिस्पेक्ट ऑफ जो पब्लिकेशन या पब्लिश उसने किया है बाय और अंडर द अथॉरिटी या either of house of parliament, कोई भी रिपोर्ट को, पेपर को, वोट्स को या प्रोसीडिंग को। और एक सेम तरह की प्रोविजन आप member of the legislature of the state के, के लिए भी पाएंगे आर्टिकल नंबर 194 पार्ट 2 के तहत, है ना। तो ये तो आपका चल रहा है पार्लियामेंट वाला 105 समझ लीजिएगा, स्टेट के लिए वन वन नाइन फोर समझ लीजिएगा। अच्छा, तीसरी बात कि freedom of speech in parliament. तो फ्रीडम ऑफ स्पीच इन जो अवेलेबल है मेंबर्स को, है ना, पार्लियामेंट मतलब हाउस के अंदर ही, ये अलग होती है जो कि अवेलेबल है हमारे लोगों को, सिटीजन्स को, अंडर आर्टिकल 19 पार्ट 2 के तहत हम लोग को भी तो है ना freedom of speech and expression, तो ये वाला हमारा अलग है और ये मेंबर्स ऑफ द, हाउस के लिए जो अवेलेबल करी गई है वो अलग है। अब ये वाली कौन सी है? ये है आर्टिकल नंबर 105 पार्ट 2। ये कहता है कि no member is liable to any proceeding in court for anything said और any vote given by him in parliament और इट्स कमेटी। कोई भी चीज़ वो कह रहे हैं या कोई किसी को भी वोट दे रहे हैं पार्लियामेंट के अंदर या, अ, उसकी कमेटीज़ के अंदर, तो कोई व्यक्ति इस चीज़ के लिए लायबल नहीं होगा। तो ये दो आज़ादी दी गई है ना, ये आज़ादी दी गई है प्रोविजन जिसमें CONSTITUTION की है, रूल्स और, और, अ, and procedure of the parliament की है, जैसे कि मैंने बताया आर्टिकल नंबर 118 जो संविधान का है वो सब बताता है।
हालांकि आर्टिकल नंबर 121 रिस्ट्रिक्ट भी करता है, रोक भी लगाता है मेंबर्स के ऊपर कि आप डिस्कस नहीं कर सकते जजेस के कंडक्ट को सुप्रीम कोर्ट के और हाई कोर्ट के। ये तो बहुत ज़रूरी चीज़ है, है ना, नहीं तो फटाफट उठा उठा के जो है वो ये लोग सब के सब, अ, नेता नगरी वाले अब उल्टा सीधा बोलना शुरू कर देंगे इन लोगों को। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं फ्रीडम फ्रॉम अरेस्ट के बारे में। तो कोड ऑफ सिविल प्रोसीजर 1908 ये प्रोवाइड करता है कि मेंबर्स को फ्रीडम मिलेगी किसी भी अरेस्ट के अगेंस्ट, किसी भी सिविल केस के अरेस्ट के अगेंस्ट जो भी 40 दिनों, अ, के भीतर हो या आफ्टर हो एडजर्नमेंट ऑफ द हाउस के, and also when the house is in session. ये समझ लीजिए हाउस सेशन में चल रहा है, ठीक है, या फिर एडजर्न होने के 40 दिन पहले या 40 दिन बाद तक कुछ भी अगर ऐसा होता है, है ना, तो ये फ्रीडम फ्रॉम अरेस्ट है इन मेंबर्स को दिया गया है। 1908 का कोड ऑफ सिविल प्रोसीजर के बाद प्रोवाइड करता है। हालांकि ये जो प्रिविलेज है ना, ये सिविल केसेस तक ही है, समझ लीजिए। अगर ऐसा नहीं उसने कोई क्रिमिनल केस कर दिया है सेशन के टाइम पे या ऐसे 40 दिन पहले 40 दिन बाद में, तो पकड़ लिया जाएगा, तो एक अलग की बात है, सिविल केसेस की बात है, ठीक। अच्छा, privileges based on rules of procedure and precedence, मतलब पार्लियामेंट जो है वो कुछ राइट्स को रिजर्व करता है कि immediate information, to receive immediate information of arrest, detention, conviction, imprisonment and release of a member on criminal charge और फॉर अ क्रिमिनल ऑफेंस, ठीक है ना, ये कुछ हक प्रदान करे गए हैं। उसके बाद राइट टू एक्सक्लूड स्ट्रेंजर्स, देखिए मेंबर ऑफ द हाउस के पास ये पावर है, ये राइट है कि वो एक्सक्लूड कर सकते हैं स्ट्रेंजर्स को who are not members of the house from proceedings. Proceedings चल रही हैं तो जो बाहरी व्यक्ति है, कोई स्ट्रेंजर है, तो उसको यहाँ पे इस प्रोसीडिंग से दूर रखा जा सकता है। ये जो राइट है काफ़ी ज़रूरी है कि ताकि एक अच्छा फ्री और फेयर डिस्कशन हो सके हाउस के अंदर, कोई बाहर वाला आके ना बैठ जाए। साथ में प्रोविजंस जो 122 आर्टिकल के अंदर हैं उसके हिसाब से देखें तो जो वैलिडिटी होगी ऐसी प्रोसीडिंग की पार्लियामेंट की, वो आप इसमें इंक्वायर नहीं कर सकता है कोई कोर्ट इस बात पे कि ये अली, मतलब इस पे ये इल्ज़ाम लगा के कि इर्रेगुलरिटी ऑफ प्रोसीजर है, है ना, तो इस बेसिस पे नहीं कोई इस पे जो है वो, अ, वो सवाल उठा सकता है या ऐसा कुछ नहीं कर सकता, कोई प्रोसीडिंग्स नहीं कर सकता उसके अगेंस्ट। अच्छा, नीड क्या है रिफॉर्म लाने की पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस के अंदर? तो पहली चीज़ तो एप्लीकेबिलिटी। देखिए स्कोप और लिमिटेशंस जो पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस की है ना, वो अभी भी समझना बाकी है। कुछ जगहों पे कुछ एग्जाम्पल अगर हम ये देखें तो जो प्रिविलेजेस हैं जो ये रोक रही हैं ना लॉ मेकर्स को प्रोसिक्यूशन के अगेंस्ट, as civil cases can not be initiated when house in session. तो इसमें क्या है समझने की ज़रूरत है, क्योंकि इससे क्या होता है, मान लो आजकल के नेता नगरी वाले लोग कुछ भी करके चले आ रहे हैं, उनको मालूम है हम यहाँ से तो बच ही जाएंगे, तो ये ज़रूरत है इसको फिर से समझने जानने की, ठीक है। मिसयूज़ बहुत जगह हो रहा है, फॉर एग्जाम्पल पावर्स का मिसयूज़, राइट्स का मिसयूज़ करने लग जाता है व्यक्ति। इंसान तो ऐसा है कि पार्लियामेंट या लेजिस्लेटिव असेंबली के अंदर क्या हो रहा है ना कि इस चीज़ का फ़ायदा उठा के ये लोग अपने जो है गलत फ़ायदा उठा रहे हैं। तो इससे क्या होता है कि फंडामेंटल राइट सिटीजन्स के हर्ट होते हैं, वायलेट होते हैं। लैक ऑफ ओवरसाइट, अब देखो सही मैकेनिज्म पता नहीं है कि मेंबर्स को कैसे प्रिवेंट करना है हाउस से कि वह सही से जो है वो प्रिविलेजेस यूज़ करें कैसे, तो क्या करते हैं ना, पर्सनल ऑफिशियल फ़ायदे के लिए अपने इंटरेस्ट के लिए काम कर लेते हैं। प्रोसीजर की कमी है, क्या है पार्लियामेंट अभी भी देखिए कोई सेट ऑफ प्रोसीजर्स लाने की ज़रूरत है जो डील करे आ, ऐसे सारे केसेस से ब्रीच ऑफ प्रिविलेज के, ठीक है। ये तो बाहर तुरंत ही जो है ऐसे डील किया जा रहा है। फॉर एग्जांपल क्लैरिटी है नहीं कि भाई हेयरिंग करी जाए अक्यूज के अगेंस्ट या जो है वो उसको राइट दिया जाए लीगल रिप्रेजेंटेशन का, तो ये सब चीज़ें हैं ही नहीं कि वो सामने अपने आप को प्रस्तुत कर सकता है या उसके खिलाफ हेयरिंग हो सकती है। कुछ सही से बताओ तो एक अलग पेपर पे कि हाँ भैया ऐसे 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 होगा अगर ऐसी ऐसी बात हो जाएगी तो। अच्छा, अगेंस्ट नेचुरल जस्टिस, देखो ब्रीच ऑफ जो प्रिविलेज लॉज है ना, ये पॉलिटिशियन को अलाउ करता है कि अपने खुद के केसेस ये जज कर सकते हैं, तो इससे क्या होगा, कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट पैदा होगा ना, मतलब कि भैया सीधा सीधा जो सेपरेशन ऑफ पावर दी गई है आर्टिकल नंबर 50 के अंदर, ये तो एकदम मतलब इसको वायलेट करता है, है ना, ये तो इसके अगेंस्ट जा रहा है। And goes against tenets of a fair trial. भाई फेयर ट्रायल होना है, सही से प्रोसीडिंग्स जो इसके अगेंस्ट हैं वो की जाए, लेकिन ये तो खुद ही अपने जज बने बैठे हैं अपने केस के, तो कैसे होगा? आम जनता या और लोगों के लिए तो ऐसे नहीं होता। और कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म को भी ये वायलेट करता है। देखो सही से प्रिविलेजेस लिखी नहीं है, कैसे होगा, प्रोसीजर लिखा नहीं है, तो अनलिमिटेड पावर मिल गई है हाउस को कि ये हाउस ही डिसाइड करेगा कब कहाँ कैसे ब्रीच ऑफ प्रिविलेज हुई, कैसे क्या हुआ। तो आगे समझिए कि इम्यूनिटी जो पार्लियामेंटेरियंस को देना तो ज़रूरी चीज़ है, लेकिन कुछ ऐसी अर्जेंट कदम भी उठाइए जिससे CONSTITUTION के हिसाब से चीज़ें चलें। कि आप प्रिविलेजेस बताइए प्रॉपर क्या है, एक स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर हो अगर मान लीजिए ब्रीच ऑफ प्रिविलेज वगैरह होता है। साथ में पार्लियामेंट यहाँ पे एक क्लियर बाउंड्रीज तय कर दे कुछ स्पेसिफिक लॉज को ला के, जिसके माध्यम से क्या हो कि जो मिसयूज़ है पार्लियामेंट्री प्रिविलेज का उनके मेंबर्स के द्वारा वो ख़त्म हो जाए, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक हम करेंगे जो कि हर साल आने वाला टॉपिक है, वो है इंटर स्टेट वाटर डिस्प्यूट। इसको गौर से समझते चलिएगा, फिलहाल क्यों न्यूज़ में है समझते हैं साथियों। रिसेंटली यूनियन कैबिनेट ने अप्रूव करा टर्म्स ऑफ रेफरेंस को to Krishna water dispute tribunal 2 under the inter state river water dispute act 1956 के तहत। अब सोचो मामला क्या है, न्यूज़ के बारे में और चीज़ें बताते हैं। देखो भैया बात क्या है कि ये जो कृष्णा वाटर डिस्प्यूट ट्रिब्यूनल 2 है, ये क्या करेगा, ये डिस्ट्रीब्यूट कर देगा, बांट देगा कृष्णा रिवर को, ठीक है। यहाँ पे अलो जो एलोकेटेड है टू अनडिवाइडेड आंध्र प्रदेश के साथ, उस इसको बांट क्या, इसको जो है पहले तो आंध्र प्रदेश के पास ही थी ये, अब इसको ये जो है वो बांट देगा तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के बीच में। कृष्णा क्या है? कृष्णा एक ईस्ट फ्लोइंग रिवर है जो कहाँ से निकलती है? महाबलेश्वर से निकलती है महाराष्ट्र के अंदर, और ये आखिरी में किससे मिल जाती है? जाके मिल जाती है बे ऑफ बंगाल में। और ये बह के कहाँ कहाँ से, किस किस स्टेट से निकलती है? तो महाराष्ट्र, कर्नाटका, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश से, ठीक है। इतनी बात समझिए, कहाँ से? महाराष्ट्र, कर्नाटका, ठीक है, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश से होते हुए ये बे ऑफ बंगाल में जाके मिल जाती है। अब साथ में सुप्रीम कोर्ट ने पंजाब की सरकार का जो क्रिटिसाइज़ भी किया पंजाब की सरकार को, क्योंकि ये बहुत धीमे धीमे कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं, सो प्रोग्रेस है इनका कंस्ट्रक्ट करने में सतलज यमुना लिंक को, है ना। अब ये आपको सिद्धू मूसेवाला याद आ रहा होगा, तो ये सतलज यमुना लिंक कनाल को जो है वो कंस्ट्रक्ट करने में बड़ा समय ले रहे हैं और इसके लिए सुप्रीम कोर्ट ने इनको बहुत, पंजाब की सरकार को क्रिटिसाइज़ करा है और सेंटर से कहा है कि आप एक सर्वे करिए उस लैंड का जो कैनाल के लिए डेजिग्नेट करी गई है, ताकि पता लगा जा सके कि आखिरकार काम पहुंचा कहाँ तक है। तब आप कहेंगे मैम ये अभी तो आप बात कर रही थी इधर कृष्णा कृष्णा की, ये कृष्णा से बात होते होते कहाँ से आ गई एस वाई एल पे बात? हम्म तो आइए समझते हैं ये सतलज यमुना लिंक कनाल की कहानी और इसका इससे जुड़ा हुआ क्या आखिरकार इशू है। तो ये एस वाई एल जो है ना, ये 214 किलोमीटर लंबा एक कैनाल है वाटर को शेयर करने के लिए जो रावी और ब्यास रिवर्स का है, हरियाणा और पंजाब की स्टेट के बीच में ये वाटर शेयर करने की बात है इन दोनों रिवर का, ठीक है। और विच 122 किलोमीटर जो है वो रहेगा ये पंजाब के अंदर और बाकी जो है देखते हैं कि बानवे किलोमीटर हरियाणा के अंदर है। तो ये प्लान तो 1966 में किया गया था जब पंजाब से हरियाणा का विभाजन हुआ था, ठीक है, निकाला मतलब ये बनी थी। हरियाणा ने अपना स्ट्रेच एस वाई एल कैनाल का 1980 में कंप्लीट कर लिया, लेकिन पंजाब ने क्या कहा ना, पंजाब देखता रहा क्या क्या करना है ना, और यहाँ पे इसने क्या करा, while Punjab kept citing riparian principles and non availability of its water. अब रिपेरियन प्रिंसिपल्स क्या कहते हैं? रिपेरियन प्रिंसिपल्स ये कहते हैं कि जो ओनर है लैंड का एडजेसेंट टू द वाटर, जैसे इसे ये बह रहा है, यहाँ पे जो है इसके बगल में जो ज़मीन चल रही है, इस ज़मीन का जो भी ओनर है उसके पास हक है कि वो इस पानी को यूज़ कर सके। समझिए, ये मान लीजिए रिवर बह रही है, ठीक है, और यहीं से जुड़ी हुई जो लैंड है, इस लैंड का जो ओनर है, ठीक है, वो ओनर इस पानी को यूज़ कर सकता है, ऐसा रिपेरियन प्रिंसिपल्स कहते हैं। और पंजाब इस बात पे आर्ग्यू करता है कि बहुत सारे स्टेट के एरियाज जो हैं वो सूखे पड़ जाएंगे दो हज़ार के बाद। क्यों? क्योंकि ग्राउंड वाटर जो है वो बहुत ओवर एक्सप्लॉइट हो रहा है। हरियाणा ये कहता है कि इसके जो साउथ वाले पार्ट हैं स्टेट के, वहाँ पे भी तो वाटर प्रॉब्लम देखने को मिल रही है, क्योंकि वहाँ पे भी तो ग्राउंड वाटर ख़त्म हो रहा है। तो ये क्लेम ये करता है कि भैया हमें हमारे जो हमारा पा, पानी मिलने का जो हमारा हक है, इससे हमको जो है वो रोका जा रहा है, हमको ये हक प्रॉपर प्रदान नहीं करा जा रहा है, ऐसा हरियाणा कहता है। तो ये खैर सुप्रीम कोर्ट ने डांट लगाई है, कहा है कि देखो भैया क्या चल रहा है। अच्छा, अब हम वापस से अपने इशू पे आते हैं। कृष्णा वाटर डिस्प्यूट को समझ रहे थे, तो ये डिस्प्यूट बहुत पुराना है, आज का नहीं है। बात क्या हुई, 1969 की बात है, जब कृष्णा वाटर डिस्प्यूट ट्रिब्यूनल वन को सेटअप किया गया था। अभी तो टू की बात कर रहे हैं ना, तो अभी वन को सेटअप किया गया था, 1969 में किया गया था under the I S R W D act 1956 के तहत। तो अभी ऊपर एक्ट मैंने आपको बता दिया है। तो इसने क्या करा, इसने डिवाइड करा ये 2060 टीएमसी, मतलब थाउजेंड मिलियन क्यूबिक फीट जो ये पानी है कृष्णा वाटर का, है ना, जो एट 75% डिपेंडेबिलिटी। अब 75% डिपेंडेबिलिटी जो कैचमेंट की है वो इम्प्लाई करती है, ये कहती है कि 2060 टीएमसी जो वाटर है वो can be reliably extracted from a catchment area 75% of the time. और इससे क्या होगा, इस बात को ध्यान रख के कि considering the natural variable in water available to factors such as precipitation, evaporation and filtration, in infiltration, इस सबको ध्यान दे के यहाँ तक इतना पानी निकालने की बात हुई। और जो के डब्ल्यू डी टी टू है, इस इसे कब बनाया गया, ये बनाया गया 2004 में। इसने ये कहा कि जो कृष्णा वाटर का जो ये पानी है एलोकेशन, ये 65% डिपेंडेबिलिटी तक रखें एंड फॉर सरप्लस फ्लोज। और 2014 में अगर सब निकाल लोगे तो बचेगा क्या। और 2014 में जब यहाँ पे तेलंगाना बना एक सेपरेट स्टेट के तौर पे, तो तो भैया वो पानी कहाँ से लेगा। तो आंध्र प्रदेश से ये कहा गया कि आप एक काम करो, आप तेलंगाना को एक सेपरेट पार्टी बना दो इस के डब्ल्यू टी टी में, और जो कृष्णा वाटर, कृष्णा रिवर का पानी है, ठीक है ना, इसे इनको अलॉट करो, है ना, क्योंकि यही है ना that the allocation of Krishna waters be reworked among four state instead of three, तो तीन की जगह चार जगह पे होता हुआ निकलेगा। अब लेकिन हुआ क्या, अभी मैंने आपको ऊपर बताया ना कि कैसे कैसे किस किस स्टेट से होता आ रहा है, लेकिन हुआ क्या, अब तीन से चार करने के चक्कर में महाराष्ट्र और कर्नाटका अब आपस में बहस कर रहे हैं कि भैया तेलंगाना को तो हमने बना दिया, तेलंगाना तो निकल के आया, लेकिन भाई देखो अब समझो क्या हो रहा है। अब यहाँ पे उसने कहा कि भाई भाई पहले किस में था, पहले था एक महाराष्ट्र, एक था कर्नाटका और एक था आंध्र प्रदेश। हम्म अब लेकिन ये कहा जबकि भैया एक काम करो, उसमें तेलंगाना को भी पार्टी बना दो। लेकिन अब महाराष्ट्र और कर्नाटका ये बात पे बहस कर रहे हैं कि भाई देखो सुनो मेरी बात, आंध्र प्रदेश से निकला है ना ये तेलंगाना, तो इसलिए जो पानी है वो आंध्र प्रदेश अपने हिस्से में से देगा, हम लोग काहे के लिए अपना अपना हिस्सा देंगे, है ना। बात सही है, क्यों है ना, which was approved by the tribunal. तो भाई देखो जो पानी दिया गया है आंध्र प्रदेश को, आंध्र प्रदेश अपने पानी में से दे। भाई ये तो वही वाली बात हो गई है कि जो है भाई के बेटे हुए हैं और जायदाद हम अपनी भी देते हैं, है ना। <laughs> एक अलग की बात है कि आप दे दें, लेकिन एक बात है, ठीक है। तो ये पूरी कहानी चल रही है। अच्छा देखिए, ये जो ट्रिब्यूनल्स बनाई गई हैं इस I S R W D act 1956 के तहत, वो सारे ट्रिब्यूनल्स आपको बता दूं, फिर इस टॉपिक को कंटिन्यू करूंगी। देखिए इसमें से बहुत सारी हैं। Ravi and Beas water tribunal है जिसमें स्टेट जो कंसर्न है वो पंजाब, हरियाणा और राजस्थान है। बड़ा बवाल चल रहा है भैया पानी को लेके देश के अंदर, ठीक है। दूसरी एक बनाई गई है tribunal Narmada water dispute tribunal, जिसमें स्टेट्स राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात और महाराष्ट्र हैं। फिर एक बनी है वसुंधरा वाटर डिस्प्यूट ट्रिब्यूनल, जिसमें आंध्र प्रदेश और उड़ीसा लड़ रहे हैं। महादाई वाटर डिस्प्यूट ट्रिब्यूनल है जिसमें गोवा, कर्नाटका और महाराष्ट्र है। फिर है गोदावरी वाटर डिस्प्यूट ट्रिब्यूनल जिसमें महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, मध्य प्रदेश और उड़ीसा है। फिर ये कृष्णा वाटर डिस्प्यूट ट्रिब्यूनल तो मैंने आपको बताया, इसमें आपका कर्नाटका, आंध्र प्रदेश और महाराष्ट्र है। और लास्ट में कावेरी वाटर डिस्प्यूट ट्रिब्यूनल जिसमें केरला, कर्नाटका, तमिलनाडु और पुडुचेरी है। तो इस एक्ट के तहत इतनी सारे ट्रिब्यूनल को बनाया गया था। चलो खैर, अब आप कहेंगे कि मैम इतने सारे को बनाया गया, मतलब हर स्टेट के अंदर कुछ ना कुछ तो नौटंकी हो ही जाती है पानी को लेके, तो क्यों हो रही है ये नौटंकी मैम, क्या वजह है? देखो भैया, स्टेट वाटर डिस्प्यूट इसलिए होता है ना क्योंकि पानी को तो पता नहीं था कि भैया यहाँ पे हम ऐसे ऐसे स्टेट बना देंगे जिनको पानी की ज़रूरत पड़ेगी। वो तो अपना बह रहा था, सभी लोगों के लिए बह रहा था कि सब रहते जाओ, विभाजन कुछ है नहीं, सब पीते जाओ, कुदरत ने तो ऐसे ही बनाया था। तो जब नदी बहती है, स्टेट की बाउंड्रीज से होते हुए गुजरती है, तो अपस्ट्रीम जहाँ से हो रही होती है वहाँ पे तो भाई ज़्यादा फ़ायदा होता है। तो इससे क्या होता है ना कि डाउन स्ट्रीम और अप स्ट्रीम में नुकसान ये होता है कि अप स्ट्रीम वाली स्टेट को फ़ायदा ज़्यादा मिल जाएगा और डाउन स्ट्रीम जहाँ पे है वो उनको नुकसान हो जाता है, हम्म, थोड़ा बहुत कम ज़्यादा हो जाता है। अच्छा, दूसरी बात क्या है कि राइजिंग वाटर डिमांड। अब देखो टोटल जो पानी की डिमांड इंडिया के अंदर वो कहा जा रहा है कि 22 से 32 परसेंट तक बढ़ जाएगी 2025 से 50 तक। तो जो डिमांड बढ़ेगी तो इससे जो भाई भाई देखो डिमांड बढ़ रही है, नदी थोड़ी बढ़ रही है, नदी तो लिमिटेड है, तो इस पर और प्रेशर आता है।
उसके बाद वाटर यूसेज राइट्स के अंदर कुछ क्लियरिटी नहीं है। जो शेड्यूल सेवन हमारा संविधान का है वो पावर देता है कि आप पानी को यूज़ कर सकते हो स्टोर करने के लिए, इलेक्ट्रिसिटी बनाने के लिए, इरिगेशन वगैरह करने के लिए, जो कि स्टेट लिस्ट के अंदर या इंटर स्टेट वाटर है यूनियन लिस्ट के अंदर। हालांकि ये सारी पावर जो दी गई है वो इंटरकनेक्टेड है और एक स्टेट अगर यूज़ करेगी तो दूसरी स्टेट को तो अफेक्ट पड़ेगा ही पड़ेगा ना, पानी तो लिमिटेड है। तो इससे भाई वाटर यूसेज राइट में कुछ क्लियरिटी नहीं मिलती है। नेक्स्ट है lack of an integrated approach. देखो water governance architecture in India ये बेस्ड है कुछ आ, ऐसी अप्रोच पे जो बिल्कुल एक जैसी नहीं है, है ना। बहुत सारे ऐसे न्यूमेरिकल इश्यूज़ हैं जैसे कि अरिथमेटिक, हाइड्रोलॉजी, सरप्लस, डेफिशिट वगैरह। तो इससे ना सोशल, इकोलॉजिकल, कल्चर प्रोसेस जो पानी के साथ जुड़ा होता है वो इग्नोर हो जाता है। इसके अलावा कुछ और इश्यूज़ भी हैं साथियों, जैसे कि एम एस पीज़ है ना, जो दिया जाता है राइस को और वीट को, तो इससे क्या होता है ना कि वाटर की डिमांड और बढ़ जाती है, तो इससे इंटर स्टेट वाटर कन्फ्लिक्ट और बढ़ता है, जैसे कृष्णा, कावेरी, तीस्ता बेसिन या एस वाई एल जो आपका पंजाब हरियाणा के बीच में चल रहा है। इसके अलावा स्टेट की बाउंड्रीज इंडिया के अंदर, वो देखो ना कितनी बार ऐसा हुआ कि स्टेट की बाउंड्रीज में से किसी और स्टेट को निकाल दिया गया या कुछ काटी गई छाटी गई, तो इससे ऑल्टर होती रहती है ना based on culture and political factors. तो ये भी बात है कि फिर फर्जी अभी एक घर में रह रहे थे तो एक ही बार राशन आ रहा था, कोई दिक्कत नहीं। अब जब तुम सब परिवार डिवाइड हो जाओगे तो अब राशन आया अगर तो भाई सब में बटेगा, तो ये नौटंकी है। तो ये चीज़ देखने को मिलती। अच्छा, तो क्या है ऐसे डिस्प्यूट को जो है डील करने के लिए क्या बनाया गया? अब इतना बड़ा देश है, कुछ तो जो है कदम उठाए गए होंगे। बिल्कुल, हमारा जो सेवन शेड्यूल है संविधान का, उसकी उसमें लिस्टें दी गई है ना, स्टेट लिस्ट है, यूनियन लिस्ट है, कॉन्करेंट लिस्ट है। तो उसके अंदर एंट्री सेवनटीन जो है स्टेट लिस्ट की, वो कहती है कि water is to save water supplies, irrigation and canals, drainage and embankments, water storage and water power. ये सब्जेक्ट टू द प्रोविजन है एंट्री 56 ऑफ लिस्ट वन का, दैट इज यूनियन लिस्ट का। और एंट्री 56 जो लिस्ट वन की है वो ये कहती है कि जो रेगुलेशन और डेवलपमेंट है इंटर स्टेट वाटर का और रिवर वैलीज का, to the extent to which such regulation and development under the control of union, ये डिक्लेयर करा जाएगा पार्लियामेंट के द्वारा by law to be expedient in the public interest. ठीक है, ये लॉ के माध्यम से होगा और वो लॉ ऐसे बनेगा जिसमें जनता का हित हो। दूसरा जो दिया गया है वो ये है आर्टिकल 262, वो ये कहता है कि पार्लियामेंट बाय लॉ ये प्रोवाइड कर सकता है, है ना, for the adjudication of any dispute या फिर complain with respect to use या डिस्ट्रीब्यूशन या कंट्रोल ऑफ वाटर को लेके या फिर इससे रिलेटेड कोई चीज़ को लेके कोई भी स्टेट रिवर या रिवर वैली के द्वारा।
और जो पावर ये जब निभाता है आर्टिकल 262 के संविधान के, तो पार्लियामेंट यहाँ पे लेकर आता है दो लॉज को। पहला inter state water dispute I S W D act 1956 को लेकर आया था। इसके तहत क्या था कि स्टेट गवर्नमेंट के पास यहाँ पे पावर होगी विद अनदर स्टेट गवर्नमेंट, जो रिक्वेस्ट कर सकती है सेंट्रल गवर्नमेंट से कि आप डिस्प्यूट को रिफर कर लीजिए एक ट्रिब्यूनल को बना के, और ट्रिब्यूनल जो है वो अपना डिसीजन देगी। और दूसरा लॉ आया था एक रिवर बोर्ड्स एक्ट, है ना, हालांकि ट्रिब्यूनल वाला समझ गए तभी इतनी सारी ट्रिब्यूनल्स को बनाया गया है। फिर एक आया था रिवर बोर्ड एक्ट 1956, तो ये बनाया गया था रिवर बोर्ड्स को सेटअप करने के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, और ये रिवर बोर्ड जो हैं वो रेगुलेट डेवलप करेंगे इंटर स्टेट रिवर्स और रिवर्स वैली को। और लास्ट में नेशनल वाटर पॉलिसी 2012, ठीक है ना, इसमें क्या था कि एड्रेस करता है इश्यूज़ को, जैसे कि पानी की कमी को, ठीक है, और जो इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन नहीं हो रहा है पानी का उसको लेके, या कोई ऐसी सही सी प्लानिंग मैनेजमेंट और यूज़ नहीं है वाटर रिसोर्सेज का, तो इसको लेके। अब आप कहेंगे कि मैम क्या चैलेंजेस इससे जुड़े हुए हैं, अगर हम रिजॉल्व करना भी चाहें इतने बड़े डिस्प्यूट्स को, आज UPSC की प्रिपरेशन करते करते इतना टाइम हो रहा है मैम, लेकिन तब भी हम यही देख रहे हैं कि ये डिस्प्यूट नहीं ख़त्म होते हैं, ऐसा क्यों? देखो पहली चीज़ तो रेजोल्यूशन में बड़ी कमी है, ठीक है। यहाँ पे इतने लंबे वक्त तक प्रोसीडिंग चलती है, है ना, डिस्पोजल होता है वाटर रिवर वाटर डिस्प्यूट्स का। फॉर एग्जांपल 11 साल लग गए थे गोदावरी वाटर डिस्प्यूट ट्रिब्यूनल को अपना डिसीजन देने में। स्टेट स्टेट लड़ने लग जाएंगे, बकाबक पानी ऐसी चीज़ है। दूसरी बात एम्बिक्यूटी, आर्टिकल 262 भैया ये कहता है ना सुप्रीम कोर्ट को कि आप रुकिए, आप नहीं यहाँ पे इंटर स्टेट वाटर डिस्प्यूट को लेके डिसीजन देंगे। हालांकि आर्टिकल नंबर 136 पावर देता है सुप्रीम कोर्ट को कि आप अपील सुन सकते हैं ये ट्रिब्यूनल ऑर्डर्स के अगेंस्ट, ठीक है, लेकिन आप डिसीजन नहीं लेंगे, तो इससे बड़ी गफलत हो जाती है बीच में, है ना, कुछ है ही नहीं कैसे क्या करना है, ट्रिब्यूनल के ऑर्डर को जो है वो इम्प्लीमेंट करना है कि नहीं करना है। अच्छा, इसमें पॉलिटिक्स का भी बहुत रोल है। कुछ पॉलिटिकल पार्टी ना इसी का ही यूज़ करके अपने पॉलिटिकल गोल्स को पूरा कर रही है कि हम आएंगे तो पानी देंगे, अब ले पकड़ो। हम्म, उसके बाद मल्टी डिसिप्लिनरी अप्रोच है कि ट्रिब्यूनल्स जो इंडिया के अंदर हैं इसके अंदर वो मेंबर्स होते हैं जो जुडिशरी के हैं, इसलिए यहाँ पे स्पेशली जैसे कि इकोलॉजिस्ट वगैरह नहीं है तो इससे क्वालिटी ऑर्डर की बड़ी गड़बड़ हो जाती है। जो जिस फील्ड में अच्छा है उसको उस डिसीजन में डालो। अब वे फॉरवर्ड की बात कर लेते हैं। तो वे फॉरवर्ड में पहला ये है कि क्या होना चाहिए, कोऑपरेशन सबसे पहले आप मजबूत बनाओ, है ना, इनेबलिंग कोऑपरेशन। तो इसमें क्या है कि जैसे fundamental strategic shift away from the current reliance on conflict resolution is required.
ऑल्सो यहाँ ज़रूरत ये है कि एक स्टेट्स के बीच में अगर हम देखें तो एक अच्छा संबंध हो, है ना, प्रॉपर सही से एक बढ़िया प्रोसेस हो जिससे आपस में सब मिल के एटलीस्ट एक बढ़िया डिसीजन पे तो आ जाए। तो कोऑपरेटिव फेडरलिज्म को हमें मजबूत करना है। अच्छा, दूसरा बेसिन अप्रोच, ये क्या है कि इकोलॉजिकल रीस्टोरेशन पे भी ध्यान दो ना। अगर रिवर इकोसिस्टम को आप कंजर्व करोगे लड़ने की बजाय तो अपने आप ही वाटर सप्लाई बढ़ेगी, वाटर के बैलेंसिंग बढ़ेगी, डिमांड जो ह्यूमन यूज़ की है, रीजनल अप्रोच की है, वो अच्छे से पूरी हो सकती है रिवर वाटर के साथ में, अच्छे मैनेजमेंट के साथ में। अच्छा, मल्टी डिसिप्लिनरी अप्रोच कि इंस्टीट्यूट इंस्ट्रक्चर करिए ऑफ वाटर मैनेजमेंट बोर्ड का, तो ये इसके अंदर जो है बोर्ड है इसके अंदर एक्सपर्ट्स होने चाहिए अलग अलग डिसिप्लिन से, जैसे कि इन्वायरमेंटलिस्ट हों, जियोग्राफर्स वगैरह हों, जिसको इस फील्ड में नॉलेज हो। तो इससे क्या होगा ना कि वाटर बोर्ड्स और अच्छे एफिशिएंसी से काम करेंगे, इकोलॉजिकल और इन्वायरमेंटल फ्रेंडली सोल्यूशन प्रोवाइड करेंगे। ना रिवर का कुछ बिगड़े ना आपका कुछ बिगड़े, क्योंकि रिवर का कुछ बिगड़ा तो आपका बहुत कुछ बिगड़ जाएगा। वाटर पॉलिसी कि अगर वाटर डिस्प्यूट को रिजॉल्व करना है रीजनेबल और इक्विटेबल तरीके से, तो कुछ पैरामीटर्स को आपको वाटर पॉलिसी के अंदर डालना पड़ेगा, जैसे कि कि किस हद तक रिवर बेसिन ड्रेनेज का एरिया होगा हर स्टेट के अंदर, है ना, सब कुछ तो नहीं हो जाएगा ना। उसके बाद वाटर का कंट्रीब्यूशन रिवर बेसिन में क्या होगा हर एक स्टेट के द्वारा, क्लाइमेट और डिपेंडेंट पॉपुलेशन क्या है रिवर बेसिन पे, एक्सटेंट क्या है एरिड और सेमी एरिड एरियाज़ का हर एक स्टेट वगैरह के अंदर। तो ये पूरी कहानी है। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा कि भाई role of technology in public services delivery. क्या है टेक्नोलॉजी का रोल आज के टाइम हम देखते हैं कि पब्लिक सर्विसेज को हमारे तक पहुंचने में क्या क्या चीज़ें हैं जो हम टेक्नोलॉजी से यूज़ कर सकते हैं। देखिए समझते हैं पहले न्यूज़ में बात आई क्यों। तो कॉम्प्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल हमारे कैग जो इंडिया के हैं, इन्होंने इस बात पे एम्फेसाइज करा कि भाई ज़रूरत है हमें कि हम आईटी सिस्टम का और यूज़ करें, टेक्नोलॉजी का और यूज़ करें सर्विस डिलीवरी प्रोवाइड करने में सिटीजन्स तक। तो अब आप कहेंगे कि मैम क्या सा कैसी टेक्नोलॉजी का और क्या लिंकेज है इसका पब्लिक सर्विस डिलीवरी के साथ। तो पहला देखिए, बहुत सारी सर्विसेज अब गवर्नमेंट की डिजिटल हो गई, जिसे हम लोग ई गवर्नमेंट के नाम से भी जानते हैं। वो सारी वो सर्विसेज हैं जिन्हें डिफाइन करा गया है as service delivery within government, ठीक है, service delivery within government as well as between government and public, क्या करके, यूज़ करके इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी का। तो पहले क्या था, ट्रेडिशनली सरकार की जो सर्विसेज थी इन्हें इन पर्सन डिलीवर करते थे, या डिपार्टमेंट के पास भाई था या आइए आप यहाँ से जो है आपका काम हो जाएगा, अलग अलग लोकेशंस में पेपर फॉर्म्स के माध्यम से यूज़ होता था। लेकिन अब तो हर चीज़ देखते हैं हम ऑनलाइन है, ऑनलाइन है, ठीक है। तो डिजिटल सर्विसेज के आते ही सरकार अब इंफॉर्मेशन और सर्विसेज को सिटीज़न तक किसी भी वक्त, किसी भी जगह पे, किसी भी तरह से, है ना, जो है प्रोवाइड करा सकती है किसी भी प्लेटफॉर्म या डिवाइस पे। तो ये सारे फ़ायदे होंगे। अच्छा, अलग अलग तरीके की आईसीटी रूरल पुअर के लिए हैं जो समझते हैं, आइए समझते हैं। तो पहला पॉवर्टी, हंगर, हेल्थ केयर और एजुकेशन। अब इसमें देखिए समझिए क्या क्या है ना, अलग तरीके की जब हम दूर दराज तक, गांव तक जो है इसके माध्यम से चीज़ों को पहुंचाते हैं तो कैसे पहुंचाते हैं चीज़ों को यहाँ समझिएगा। देखो सब कुछ यहाँ पे जुड़ा हुआ है एक दूसरे से। एक अच्छी गवर्नेंस अगर सोशल सर्विसेज की, हेल्थ की, एजुकेशन की है, और क्या कहते हैं इससे फ़ायदा क्या होता है कि कॉस्ट कम होती है, एक अच्छे तरीके से लोगों तक चीज़ पहुँच सकती है। मान लो मोबाइल में वो बंदा देख रहा है तो अपने हिसाब ही से अगर एक मैसेज आ गया तो काम कर लेगा। उसके अलावा अगर इससे क्या फ़ायदा होगा, इससे सोशल सर्विसेज तक वो अच्छे से पहुंच सकेगा, है ना। अच्छी क्वालिटी, बेटर क्वालिटी आप जो है दे सकते हो सर्विसेज की। इसके अलावा अच्छे से टारगेट कर सकते हो, ठीक है ना, जनता को। अब ऐसा नहीं है कि मान लो डिपार्टमेंट या पर्सन टू पर्सन जाएंगे तो इंसान मान लो एक बार गया वो घर पे नहीं है तो दोबारा कैसे होगा, या डिपार्टमेंट में वो नहीं आया तो क्या होगा। तो अब इसमें फ़ायदा ये है कि डिजिटली चीज़ें पहुँचाओगे तो किसी भी वक्त किसी भी टाइम काम बन सकता है। अच्छा, दूसरा क्या है कि ई डिलीवरी करा सकते हो कुछ ट्रांजैक्शनल सर्विसेज का। इससे क्या होगा कि भाई प्रॉपर अच्छे से सोशल सर्विसेज मिल पाएंगी। इसके अलावा ट्रांसपेरेंसी और एम्पावरमेंट है, क्यों इन्फॉर्मेशन दूर तक पहुंच सकती है, तो इससे ज़्यादातर कम्युनिटी के लोग इन्वॉल्व हो सकते हैं। बढ़िया एलोकेशन ऑफ एक्सपेंडिचर हो सकता है, अच्छी अकाउंटेबिलिटी हो सकती है कि भाई मोबाइल के माध्यम से हुआ तो सब चीज़ का प्रूफ है एक जगह पे। इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज़ की बात करें तो better prices, access to market, credit knowledge है, स्किल डेवलपमेंट होगा, और इससे क्या होगा कि इनकम जो गरीब आदमी की है वो बढ़ेगी। तो इन सबसे क्या होगा मालूम है, ये सब सारी सर्विसेज आप प्रोवाइड कर सकते हो। गरीब पॉवर्टी हट सकती है, हंगर हट सकता है, हेल्थ केयर बढ़िया हो सकती है, एजुकेशन प्रोवाइड कर सकते हो। तो इन सब चीज़ों का बढ़िया रोल है अगर हम टेक्नोलॉजी का यूज़ करते हैं। तो सर्विस डिलीवरी में अगर हम बात करें टेक्नोलॉजी की क्या इंपॉर्टेंस है, समय बचता है, सिटीजन्स का पैसा बचता है, उनको ट्रैवल करने की ज़रूरत नहीं होती है सरकारी ऑफिस तक आने की, लंबी लंबी कतारों में खड़ी रहने की। इवन ई हस्तकार हस्ताक्षर सॉरी हस्ताक्षर सर्विस जो है ना, इससे क्या होता है कि आप तुरंत ही ई साइनिंग कर लो डॉक्यूमेंट की, ऑनलाइन कर लो, आराम से साइन कर लो, ठीक है, और वो साइन लीगली एक्सेप्ट करे जाते हैं बिना आप गवर्नमेंट ऑफिस जाए। दूसरा, एफिशिएंसी सरकारी डिपार्टमेंट की भी बढ़ती है, क्योंकि डिजिटल रिकॉर्ड अपने हो गए, आसानी से एक टाइप करा और तुरंत एक्सेस कर लिया इन्फॉर्मेशन को बाद में अगर आपको ज़रूरत है तो। व्हीकल का डेटा अलग अलग स्टेट रजिस्टर से कलेक्ट करा और प्रोसेस कर दिया वाहन प्लेटफॉर्म पे ministry of road and transport के जो है। इससे क्या होगा कि घोस्ट बेनिफिशरीज बचेंगे, लीकेजेस जो है, इतना बड़ा डिजिटल रिकॉर्ड है, अपडेट फटाफट हुआ करता है, तो इससे जो भी लीकेजेस हैं उसे आप ईजिली ट्रेस बैक कर सकते हो पुराने। अच्छा, आधार कार्ड को लिंक कर दिया उस रिस्पेक्टिव जॉब कार्ड में मनरेगा के, तो उससे लाखों लोग जो घोस्ट बेनिफिशरीज है ना कि फ़ायदा उठा रहे हैं, नहीं गलत आधार कार्ड है, मर गए हैं तो भी फ़ायदा उठा रहे हैं, तो ये सब चीज़ों को फटाफट से आइडेंटिफाई करके उन्हें तुरंत हटा दिया जाएगा।
अकाउंटेबिलिटी और बढ़ेगी, करप्शन भ्रष्टाचार कम होगा, क्योंकि पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन जो है ना कहाँ से शुरू हुआ कहाँ गया, ठीक है, वो सब कुछ ट्रेस हो सकता है। तो इन्फॉर्मेशन की डिटेल होगी जनता की प्लेटफॉर्म पे, इससे वो प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग करेंगे रूल्स की, रेगुलेशन की अच्छे तरीके से, इवन कंप्लेंट्स वगैरह को रेस कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, कॉम्बिनेशन डेटा की और जो भी निकाली जाएगी अलग-अलग सोर्सेज से, इसे आप निकाल सकते हो ताकि अच्छे तरीके से पब्लिक पॉलिसीज़ को आप बना सको। तो पैन को आप आधार कार्ड से लिंक कर दोगे तो इससे पता चलेगा कि कितना आदमी कमा रहा है, हम्म, सब कुछ, तो ब्लैक मनी कम होगा, टैक्स कलेक्शन बढ़िया होगा, ये सारी बातें हैं। अच्छा, टेक्नोलॉजिकल, लेकिन अब चैलेंजेस भी तो हर चीज़ में होते हैं, तो क्या चैलेंजेस हैं सर्विस डिलीवरी में? देखो, बहुत सारी जनता ऐसी है, डिजिटल डिवाइड है, कुछ के पास मोबाइल है, टेक्नोलॉजी का एक्सेस है, लेकिन कुछ के पास नहीं है इस डिजिटल वर्ल्ड का एक्सेस। स्किल्ड वर्कफोर्स की कमी है सरकार के अंदर, क्योंकि सब पुराने लोग हैं, अब इतनी जल्दी वो सब नहीं समझ पाएंगे कैसे जो है हमें। अब हम लोग भी अपने पेरेंट्स को जब मोबाइल चलाने के बारे में सिखाते हैं तो इतनी ईजिली नहीं समझ पाते हैं। तो वर्कफोर्स की कमी है स्किल्ड वाली सरकार के पास में, ठीक है। ट्रेनिंग वगैरह सरकार देना नहीं चाहती इतना, वो कोई पेट फुला के सब बैठे हुए हैं तो सोचते हैं कि अरे आराम से बैठे रहो, अब क्या ही करना है, अब अपने आप कर लीजिए। आपने देखा ही सरकारी जो ऑफिस है उनका हाल, और उसके लिए जो जनता है वो भी कोई आवाज़ तो उठाती नहीं है। अच्छा, साइबर सिक्योरिटी का ख़तरा है, ये बहुत बड़ा ख़तरा है, है ना, कि अगर मान लो एक जो है डाका पड़ा इन डिजिटल सर्विसेज पे <laughs> साइबर थ्रेट है बहुत बड़ा, कि अगर मान लीजिए सिक्योरिटी यहाँ हैम्पर करी तो सब डेटा चला जाएगा, ठीक है। उसके अलावा सफिशिएंट डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है सरकारी जिन ऑफिसेज में, एस्टैब्लिशमेंट में पूरे देश के अंदर, और इंटरऑपरेबिलिटी नहीं है बहुत सारे सर्विसेज के अंदर। तो इससे क्या होता है ना कि एक जगह एक पे काम हो रहा है, एक ही जगह होगा, तो एक साथ कलेक्टिव नेटवर्क के लिए ये होना चाहिए कि कई सारे डिपार्टमेंट्स, कई सारी जगहों को एक साथ ही जो है वो लाना चाहिए। चलिए, ये सारी बातें हमने आपके सामने कर ली, और वे फॉरवर्ड में बस इतनी सी बात रह गई है कि भाई देखो, डिजिटल लिटरेसी बढ़ाओ, जनता के बीच में सोसाइटी को जो है ये बताओ कि इसके बहुत फ़ायदे हैं, तो आपको ये समझाना बहुत ज़रूरी है कि इसके बहुत फ़ायदे हैं, तो आप जो है आप भी डिजिटल होइए डिजिटल समाज में, क्योंकि यही जो है वो फ्यूचर है। इसके बाद स्किल्ड वर्कफोर्स को अलग-अलग स्किल प्रोग्राम के माध्यम से बढ़ाइए ताकि जो भी डिमांड है उसे कंप्लीट किया जा सके, फुलफिल किया जा सके। लीगल फ्रेमवर्क लेकर आइए ताकि डिजिटल प्रोटेक्शन किया जा सके देश के अंदर, जो साइबर थ्रेट है उसको रोका जा सके, और साइबर सिक्योरिटी को और मजबूत बनाइए हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर में देश के। आखिरी में डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर को इम्प्रूव करिए, इंटरऑपरेबिलिटी को, जो भी मतलब कहने का है कि जो भी दिक्कतें हैं उन सबको आप सॉल्व करिए ताकि सर्विसेज और दूर तक पहुंच सकें, ठीक। तो यहाँ पे हमने जो है वो कंप्लीट कर लिया। बहुत लंबा लेक्चर करने का कोई मतलब नहीं है, इतना करते हैं। नेक्स्ट में हम कंज्यूमर प्रोटेक्शन ऑफ इंडिया को करेंगे। तब तक के लिए आप लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए। लिंक जो है हर एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पा लोगे, आप मुझे फॉलो कर सकते हो। जय हिंद, जय भारत।